हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका। ये सिविल कोर्ट के कट ऑफ हम लोग देखने वाले हैं कि 2016 में जो वैकेंसी आई थी, जैसा कि हम प्रीवियस ईयर में प्रीवियस क्वेश्चंस में जैसे आई बटन में दिख रहा होगा, आप Clerk के बारे में बहुत कुछ डिस्कस किए हैं। तो Clerk की जितनी वैकेंसीज थी उसमें कट ऑफ कितना गया था, फाइनल कट ऑफ जो है वो कितना गया था ये आपको बता रहे हैं। फाइनल रिजल्ट 2018 में घोषित हुआ था और 18 में ही ज्वाइनिंग मिली थी। तो देखिए ये हम लोग वन बाय वन चलिए डिस्कस करते हैं कि फाइनल कट ऑफ गया कितना था। तो आइए, तो ये देखिए आपको रिजल्ट डिक्लेयर कब हुआ था, तो छब्बीस दो अठारह को रिजल्ट डिक्लेयर हुआ था, जिसमें अनरिजर्व का जो कट ऑफ गया था वो 100 नंबर में, ठीक है, कट ऑफ मार्क्स चौंसठ था, यानी कि चौंसठ पे बहाली हो गई थी। बीसी बैकवर्ड क्लास का इकसठ नंबर गया था, एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लास ईबीसी का 59 गया था, शेड्यूल कास्ट का 54 गया था, शेड्यूल ट्राइब का 50 गया था, और जो महिलाएं थी, ठीक है, बैकवर्ड क्लास की, एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लास की, और ये 57 गया था। लेकिन इस बार कट ऑफ इसी के आसपास रहने का ये है क्योंकि इस बार जो है ईडब्ल्यूएस का एक अलग से सेक्शन लगेगा, 35% महिलाओं के लिए अलग से कोटा लगेगा। तो ये सब देख के कट ऑफ जो है इसी के अराउंड रहेगा, थोड़ा सा 2-4 नंबर आगे पीछे हो सकता है। तो अब हम लोग इसके बाद देखेंगे कि आखिर कौन सा बच्चा कितना मार्क्स लेके आया था, ये हम लोग देखने वाले हैं। इसके बाद लास्ट वाले स्लाइड पर हम लोग देखेंगे कि किस बच्चों को इंटरव्यू में कितना मार्क्स दिया गया। तो ध्यान देने वाली बात है कि आई बटन में जो अभी आप, आपको एक पेपर दिख रहा होगा वो पीटी का पेपर दिख रहा है, उस पर कोई रिजल्ट बना नहीं था। मेंस का मैं पेपर अलग से आपके साथ लेके आऊँगा, जिसमें जो बच्चा ये खुशबू कुमारी थी अड़तालीस नंबर लेके आई थी, पंकज कुमार पचास में पचास लेके आया था, यानी कि पच्चीस जो वहाँ पे मैथ का क्वेश्चन था और पच्चीस जो जनरल स्टडीज़ का क्वेश्चन था, इन्होंने टोटल कर दिया था, और बीस फिर हिंदी का अलग से एग्जाम हुआ था, बीस इसमें रेट कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे और कुछ एसे राइटिंग का भी करना था पोर्शन। तो ये चालीस मार्क्स का अलग एग्जाम हुआ था। तो इस बार पेपर का पैटर्न क्या होगा वो फाइनली नोटिफिकेशन जब सोलह तारीख को देखने को हमको मिलेगा तब मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए ये मेन जो गेम चेंजर होगा ये यही होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको 45 प्लस करने होंगे अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो, ठीक है, कितना 45 प्लस करने होंगे अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो। बाकी हिंदी और इंग्लिश अभी नोटिफिकेशन आ जाने दीजिए तो मैं फिर से एक बार प्लान आपके साथ चर्चा करूंगा। तो इसके बाद बहुत बच्चा पचास भी लाया था, जैसे ये पंकज जी थे पचास नंबर लेके आए थे, हिमांशु कुमार थे पचास नंबर लेके आ गए थे, मनोज कुमार पचास नंबर लेके आ गए थे, इसके बाद आशीष कुमार जी पचास नंबर लेके आ गए थे, ये राणा, ठीक है, रविरंजन कुमार जी पचास नंबर लेके आ गए थे, ठीक है।
ये बहुत से पचास नंबर। अब हम लोग इंटरव्यू के सहित ये फाइनल मेरिट लिस्ट है, इसी पे बच्चों का सिलेक्शन हुआ था। तो अस्सी मार्क्स उधर से लाए थे। अब देखिए ये जो है, ठीक है, क्रांति कुमार जो थे हमारे, वो पचास नंबर तो यहाँ से लाए थे, लेकिन वो सिर्फ दो पॉइंट एट थ्री मार्क्स इंटरव्यू में ला पाए थे और टोटल इनका बेरासी मार्क्स हुआ था। लेकिन इनका मार्क्स ही इतना ज़्यादा था ना, ये फिफ्टी मार्क्स पीटी में लेके आए थे, तो मार्क्स इतना ज़्यादा था। यहाँ पे देखिए पचास नंबर इधर लाए थे, इधर चौदह नंबर लाए थे, इधर सोलह नंबर लाए थे। तो इंटरव्यू में बहुत कम नंबर मिलने के बाद भी ये क्या करें, वन रैंक होल्ड कर रहे थे, ठीक है। ये आपको ध्यान देने वाली बात है। तो यहाँ पे आपको ये जम के अभी तैयारी में लग जाना है, ताकि आप आगे चल के क्या कर सके, अच्छा कर सकें दोस्तों। तो ये फाइनल कट ऑफ था जो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाह रहा था, तो मैं आपको बता दिया कि फाइनल कट ऑफ इतना, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अभी से आप तैयारी लग दीजिए। इस तरह से Stenographer का जो पोस्ट है और जो पोस्ट है, सारे पोस्ट को मैं धीरे-धीरे ये करूँगा, आपके सामने क्वेश्चंस लेके आते रहूँगा। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, फिर मैं मिलता हूँ आपके साथ, अब एक नया वीडियो लेके आऊँगा। जो एक क्वेश्चंस बैंक जो अभी बच गया है, ठीक है, जैसा कि हम आपको बताए थे कि दो शिफ्ट में एग्जाम हुआ था, एक सत्रह तारीख को एग्जाम हुआ था, उसके बाद एक इक्कीस को एग्जाम हुआ था पीटी का। तो इक्कीस वाला जो पेपर है दोस्तों, वो मैं आप लोगों के साथ करने वाला हूँ। जो इक्कीस वाला पेपर है वो हम लोग करने वाले हैं अभी आपके साथ, ठीक है। इसके बाद वाले वीडियो में आपको इक्कीस वाला पेपर मिल जाएगा। इसके बाद जब वो पेपर मिल जाएगा तो फिर मेंस में जो, जो पेपर आया था वो भी मैं आपको बताऊंगा कि मेंस में क्या पेपर आया था। तो अभी पीटी में खैर आप कॉन्सेंट्रेट रहिए। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।